दोस्तों welcome to our channel. तो फाइनली लेके आ गए हैं आप लोगों का टारगेट डे टू और I hope कि आप लोगों ने टारगेट डे वन बहुत ही बेहतरीन तरीके से अचीव कर लिया होगा। आज सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट मोटिवेशन के साथ आप लोगों के लिए चीजें स्टार्ट करते हैं। एक लाइन कल मैंने देखी, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, उसमें लिखा हुआ था, आप यहां पे देखिए, ये जो बात है मतलब दिल को छू गई। उसमें लिखा हुआ है कि भले ही एक कपड़ा कम पहन लो, अगर आपके घर के अंदर थाली नहीं है ना तो आप हाथ पे रख के खाना खा लो, लेकिन अपने बच्चों को पढ़ा जरूर लो। ये बहुत बहुत ही ज्यादा गहरी लाइन है। इस लाइन को अगर आप समझ गए ना तो कभी भी पढ़ाई में लालच नहीं करोगे, कभी भी अपनी किताबें खरीदने में, अपने कंटेंट में किसी भी तरीके की कोई भी आप लोग कोताही नहीं बरतोगे। और जिस बच्चे को यह बात समझ आ गई कि मैं एक शर्ट कम पहन लूंगा लेकिन मेरे पास किताब कम नहीं होनी चाहिए, मैं खाना हाथ पे रख के खा लूंगा, तीन टाइम की जगह एक टाइम खाना खा लूंगा, लेकिन मेरे पास किताबों की कमी नहीं होनी चाहिए। अगर आपको यह बात समझ आ गई तो निश्चित तौर से मैं कह रहा हूं आधी सफलता आप पा चुके। क्योंकि जिस बच्चे को यह इंपॉर्टेंट पता चल गई, उसको इस चीज की इंपॉर्टेंस पता चल गई कि उसके पास बुक्स का होना या उसके पास एक गाइडेंस का होना या उसके पास एक टीचर का होना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम को फाइट करने के लिए, तो उस दिन ही उसने आधी से ज्यादा सफलता प्राप्त कर ली है। तो मैं आप सभी लोगों से कहूंगा कि बिल्कुल भी आप लोग लालच ना करें, आप किसी भी टीचर के साथ पढ़ना स्टार्ट करें, अपनी बुक्स में कोई भी कंजूसी ना करें, बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी को स्टार्ट करो। अब टाइम जो है आगे वो इस तरीके का टाइम आने वाला है कि अगर आपका सिलेक्शन किसी वजह से यहां चूकता है तो आप दूसरी जगह सिलेक्शन ले लें, अगर वहां नहीं होता है तो आप तीसरी जगह सिलेक्शन ले सकते हैं। और ऐसे भी कई सारे चांसेस आएंगे कि जैसे किसी का यहां पे छोटी जॉब में GROUP -D में नहीं हो रहा है और वो J.E निकाल ले रहा है, ऐसे जने कितने एग्जांपल्स हैं, GROUP -D में नहीं हो रहा है, ALP निकाल रहा है, technician निकाल रहा है, एनटीपीसी निकाल रहा है। जब आप तैयारी करेंगे ये एग्जांपल्स तभी देखने को मिलेंगे, बिना तैयारी के कुछ नहीं मिलेगा। और ये वो टाइम नहीं है कि आप इंतजार करें कि जब मेरी वैकेंसी आएगी तभी मैं पढ़ूंगा। तो ये जो बेवकूफ नहीं है आपके साथ जो तैयारी कर रहे हैं, इनमें से कुछ ल-, कुछ लड़के सेलेक्ट हो जाएंगे तो जो बाकी लड़-, बचे लड़के हैं ये सबके सब आपके साथ फाइट करेंगे और इनका तो पहले से सिलेबस कंप्लीट है, तो क्या आप इसे फाइट कर लोगे, इन लोगों को कॉम्पिटिट कर पाओगे? जिन लड़कों ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से अब तैयारी की, भले ही इनका सिलेक्शन मान लेते हैं नहीं हुआ, लेकिन इनकी तैयारी तो है। तो इस चीज को आप ध्यान रखिए, आज ही से तैयारी स्टार्ट करिए। अगर आप फ्री ऑफ कॉस्ट भी तैयारी करना चाहते हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इससे जुड़ जाओ। फ्री ऑफ कॉस्ट टारगेट हर वीक जा रहा है जिसमें आप लोगों का हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवर हो रहा है। लेकिन आरपीएफ और एनटीपीसी के बच्चों को थोड़ी सी जीके एक्स्ट्रा पढ़नी पड़ेगी, उसके लिए भी मैं गाइड कर दूंगा। लेकिन बाकी सारे सब्जेक्ट आप लोग बहुत ही बेहतरीन तरीके से और पूरी इंडिया की बेस्ट फैकल्टी के द्वारा कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन ALP technician, GROUP -D और J.E, इनका हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवरेज है। तो प्लीज आप लोग इस चीज की वैल्यू समझो और अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो। अब बात करते हैं आप लोगों के लिए कि क्या आई होप कि आप लोगों ने टेस्ट दिया होगा और आप लोगों को मजा आया होगा, आपने टारगेट भी अचीव किया होगा, उसमें बहुत ज़्यादा इंजॉय किया होगा आपने टारगेट को, और ये भी समझ आ गया होगा कि एक ही टारगेट में जब आप लोगों ने इतनी सारी चीज़ें अचीव कर ली हैं तो आगे जब लगातार टारगेट्स चलेंगे, आगे तीन चार टारगेट जब फॉलो कर लोगे तो आपको पता चलेगा कि आपका बहुत सारा सिलेबस निपट चुका है और उस चीज़ के अंदर से जो टारगेट आपने कंप्लीट किया है उसके अंदर से बहुत सारी चीज़ें आपकी फंसना शुरू हो गई हैं। तो प्लीज़ मैं आप लोगों से चाहता हूं सिर्फ आप तीन टारगेट्स फॉलो करें और तीन टारगेट्स का सारा कंटेंट मैं आप लोगों को फ्री दे रहा हूं, बिल्कुल भी आप लोगों को भटकने की जरूरत नहीं है, मेरी ओर से आपका सारा कंटेंट फ्री है। आप इस चीज़ को फॉलो करें और फिर उसके बाद डिसाइड करें करना क्या है, कुछ फ़ायदा हो रहा है तब आगे बढ़ें, अदरवाइज ना बढ़ें। लेकिन मेरा कहना तो यह है कि किसी भी तरीके का आप लालच ना करते हुए अपनी पढ़ाई को सीरियस ले लो। ये पाँच सौ, जो पाँच सौ रुपये फीस है या चार सौ रुपये फीस है, ये कोई बहुत बड़ी फीस नहीं है। अगर आपका एग्जाम निकलता है आप सिक्सटी थाउजेंड पर मंथ की सैलरी उठाने वाले इंसान, तो प्लीज़ आप लोग यहाँ ना पढ़ो, कहीं भी पढ़ो, लेकिन प्लीज़ पढ़ो, क्योंकि ये वो टाइम नहीं रह गया है कि जब एग्जाम होगा तब पढ़ूंगा। क्योंकि ये जो फौज तैयार हो रही है ALP में अगर भले ही सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो ये technician मिलेगी, और technician में नहीं हो रहा है GROUP -D मिलेगी, GROUP -D में नहीं हो रहा है technician एनटीपीसी मिलेगी, और एनटीपीसी में नहीं हो रहा है आरपीएफ मिलेगी। मतलब इतने चांसेस हैं इनके पास कि कहीं ना कहीं सिलेक्शन ले लेंगे। लेकिन अगर आप उसी समय पढ़ना शुरू करेंगे तब सिलेक्शन नहीं होगा। चलिए, तो ये है हमारा टारगेट डे टू, और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये चीजें की होंगी। अगर आपने दिल से तैयारी की तो आप चार से पांच मंथ के अंदर बहुत ही बेहतरीन तैयारी के साथ प्री भी क्लियर करेंगे और मेंस भी क्लियर करेंगे। और साइको के लिए हम बैठे हैं आपको एक एक चीज की जानकारी देने के लिए। साइको में आप लोगों को फेल नहीं होने देंगे, इतना बेहतरीन कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाएगा। सबसे पहले हमारा टारगेट है प्री और मेंस पार्ट ए और पार्ट बी, उसमें आप लोगों को फेल नहीं होने देना है, जिसके लिए हम जी जान से जुटे हुए हैं और आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट करवाया जा रहा है। तो चलिए हम लोग चलते हैं आपके टारगेट पे। ये रहा आप लोगों का टारगेट। अच्छा, ALP technician वाले बच्चे इस भ्रम में ना रहें कि भैया मेरे में तो है ही नहीं जीके, मैं क्यों करूं। देख भाई, आपके प्री में जीके है जिसके दम पे आप लोगों को मेंस में घुसना है। मेंस में भी हो सकता है बाद में जीके का कुछ पार्ट डाल दिया जाए, क्योंकि इन्होंने कहा कि हम सिलेबस चेंज नहीं करेंगे, लेकिन notification as as it is आया है, इसलिए हम मान के चल रहे हैं कि जीके नहीं है। लेकिन अगर आपने जीके छोड़ दी तो आप GROUP -D में मार खा जाओगे, आप बाकी जेई प्री में मार खा जाओगे, एनटीपीसी में मार खा जाओगे। और बच्चे को यूनिवर्सल होना चाहिए इस टाइम के हिसाब से, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है कि किस में सिलेक्शन होगा किस में नहीं होगा। तो प्लीज आप इसको भले ही कम ध्यान दो, अगर आप ALP पे ही पूरी फोकस हो, technician पे फोकस हो, लेकिन इस पे ध्यान जरूर से जरूर दो। ये तो मैं इतने बेहतरीन तरीके से कराता हूं, थोड़ा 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 लाइफ टाइम काम आने वाली चीजें हैं ये, कभी जिंदगी में ये बेकार नहीं जाएंगी, इस चीज को समझ लेना। थोड़ा ही पढ़ लो, ये तो आप लोगों के लिए जीके बहुत ही ज्यादा कारगर होगी, चाहे वो डीआरडीओ का एग्जाम हो, चाहे इसरो का एग्जाम हो, कोई भी एग्जाम दोगे वहां पे ये बहुत ही ज्यादा कारगर होगी। चलिए अब हम बात करते हैं आप लोगों की कि आपका टारगेट क्या है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं तो please VIP Guruji official application पे जाके, जो ये एप्लीकेशन है VIP GURU G OFFICIAL, इस एप्लीकेशन पे जाके आप अपना टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि उसी के अंदर अगर आप बैच में हैं तो उसी के अंदर सारा का सारा कंटेंट है। तो प्लीज़ आप अपना टेलीग्राम चैनल जरूर से जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि सारा का सारा कंटेंट वहीं पे जाता है और बाकी चीज़ें ऐप पे भी जाती हैं। टेस्ट सीरीज ऐप पे ही होती है, लास्ट में बताऊंगा कहाँ टेस्ट सीरीज होती है। तो आप लोगों का मार्च एंड अप्रैल की इंपॉर्टेंट डेट्स आप लोगों को कवर करनी है। हमने जनवरी फरवरी कर लिया है, यहाँ से एक क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलता ही मिलता है हर एग्जाम में। भारत सरकार के आगामी लक्ष्य, देखो भारत सरकार ने कुछ लक्ष्य रखे हैं कि हम 2030 तक ये काम कर लेंगे, 2047 तक ये काम कर लेंगे और 2024 में ये काम कर लेंगे, 26 में ये काम कर लेंगे। इस तरीके से सरकार अपने लक्ष्य बनाती है कि जैसे 2030 तक इन्होंने कहा कि हम भैया इलेक्ट्रीफाइड कर देंगे पूरे इंडिया को, या ग्रीन रेलवे बना देंगे, 2023 तक इलेक्ट्रीफाइड कर देंगे। इस तरीके के इनके लक्ष्य रखती है सरकार कि हम अपने देश में ये काम कर लेंगे। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट को लेके या इस चीज़ को लेके भारत ने कहा है कि ग्रीन रेलवे कब तक लक्ष्य रखा है, या पूरे इंडिया को टीबी मुक्त कब कर देंगे। इस तरीके की चीज़ें पूछी जा सकती हैं। कैंसर मुक्त कब कर देंगे कि कैंसर का कोई भी रोगी ना रहे, जैसे हमने पोलियो मुक्त भारत किया था। ठीक इसी तरीके से आप लोगों के सामने भारत सरकार के कुछ लक्ष्य होते हैं जो पूछ लिए जाते हैं। तो प्लीज़ आप इस चीज़ को जरूर से जरूर कवर करेंगे। जो मैं कंटेंट आप लोगों को दूंगा आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। भारतीय संविधान का बेसिक्स हम कवर करेंगे। देखिए सबसे पहले हमें बेसिक्स पढ़ना होता है, जिसमें संविधान सभा है। संविधान क्यों पढ़ रहे हैं? संविधान तो पढ़ना ही नहीं चाहिए। देखो सिर्फ एक संविधान ही ऐसी चीज है जिसको हमें पढ़ने की नीड है, क्योंकि GROUP -D के अंदर भी बहुत क्वेश्चंस यहाँ से आए थे, मैंने पहले ही नोट्स दिए थे इसके, और ALP के प्री में भी आप लोगों को यहाँ से क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, चाहे वो पीएम हो, राष्ट्रपति हो, यहाँ। इसलिए सिर्फ बेसिक्स कवर करेंगे। आपका मन नहीं है तो आप मत करिए, लेकिन आप कहीं ना कहीं मार खा जाएंगे एक दो नंबर से, तीन नंबर से, और तीन नंबर बहुत बड़ी वैल्यू रखते हैं। तो प्लीज आप इसको इग्नोर ना करें। संविधान का बेसिक्स कवर करेंगे, जिसके अंदर संविधान सभा, किस तरीके से संविधान सभा का गठन हुआ, कौन कौन थे उसमें, कौन कौन सी समितियां थी, इस तरीके की चीजें हैं जो मैं अपने नोट्स दूंगा, आप लोगों को कहीं भटकने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट है लेटेस्ट एब्रीविएशन। ये जो है शब्द संक्षेप बहुत पूछे जाते हैं। जैसे मान लो कोई भी चीज इस समय चर्चा में है, उसका शॉर्ट फॉर्म आपसे पूछी जा सकती है। जैसे कि आप लोग देखो नॉर्मली जीएसटी है, सीएए है, ठीक है, इनकी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। तो प्लीज आप लोगों को जो भी चीजें चर्चा में चलती हैं उन लोगों के बारे में, उन चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो शब्द संक्षेप कई बार पूछ लिया जाता है। ये स्टार्टिंग में क्यों कराया जा रहा है? ये इसलिए कराया जा रहा है, जितनी बार पढ़ोगे आपके दिमाग में वो चीज घुस जाएगी और एग्जाम में आएगी तो आप कर लोगे। स्टार्टिंग में हमेशा वो चीजें करानी चाहिए जो जल्दी याद हो जाएं और मोस्ट इंपोर्टेंट हों। जल्दी याद हो जाए नहीं, जो मोस्ट इंपोर्टेंट हो और वो एग्जाम में आए तो आप लोग उन चीजों को कर पाओ उस समय, ये ना हो कि भैया उस समय कर ही नहीं पा रहे हैं। नेक्स्ट है मिलिट्री एक्सरसाइजेस। देखो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, GROUP -D के लिए भी, ALP के लिए भी, technician के लिए भी, सबके।
क्वेश्चन किस तरीके के पूछते हैं, तो मिलिट्री एक्सरसाइज में दो तरीके के क्वेश्चन पूछ लेता है कि आप ये बताइए काजिंद एक्सरसाइज अभी हाल ही में यहां पर हुई, आप बताओ ये किन दो देशों के मध्य होने वाली एक्सरसाइज है, काजिंद, ठीक है, तो कजाकिस्तान इंडिया, काजिंद। मेरे पास ट्रिक है, मैं दूंगा, मेरे पास वीडियो भी है, मैं आप लोगों को दूंगा, आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगी। मैं लिख के देता हूं, गारंटी दे रहा हूं, अगर आपने सिर्फ वीडियो देखी तो आप लोगों को ऑटोमेटिकली याद हो जाएगी, कुछ करने की जरूरत नहीं है। और वो बदलती नहीं है, जैसे जाइमैक्स किस किस के बीच है, ठीक है, नोमैडिक एलिफेंट किस किस के बीच है, इस तरीके की चीजें पूछी जाती हैं। तो प्लीज आप लोग जरूर से जरूर इसे याद करें। ये हमारा रहा जीके का टारगेट। ये देखो छह छह दिन के लिए बहुत ही कम टारगेट है, छह दिन तक आप लोगों को यही टारगेट अचीव करने हैं जो आप लोगों को दिए जा रहे हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं आप लोगों की साइंस में, तो साइंस में तो चैप्टर नंबर अभी हमने जो मोशन वाला चैप्टर हमने कंप्लीट किया, कौन सा चैप्टर, अभी जो हमने मोशन चैप्टर कंप्लीट किया, इस चैप्टर के हम पीवाईक्यू करेंगे। अगर आपने टेस्ट नहीं लगाया है VIP Guruji official application पर चैप्टर वाइज, उस टेस्ट को लगाएंगे। एग्जाम्पलर करेंगे हम इस बार, क्या एग्जाम्पलर करेंगे जो बहुत ज्यादा पूछे गए थे GROUP -D में इस बार। ये किस चीज के करेंगे, ये करेंगे मोशन चैप्टर के। और इसके अलावा force and laws of motion, ये वाला चैप्टर भी हमारा स्टार्ट हो रहा है, इसकी हम थ्योरी कंप्लीट करेंगे पूरी की पूरी एनसीईआरटी की। एक घंटे का लेक्चर है, मेरा खुद का भी लेक्चर है, मैं अपना लेक्चर भी दूंगा आप लोगों को। उस लेक्चर को आप देख के इस चैप्टर को भी कवर कर सकते हैं, और बाकी लेक्चर्स तो मैं आप लोगों को देता ही हूं। बिल्कुल डेप्थ में इन चैप्टर्स को कवर करो, मोशन और फोर्स और लॉज ऑफ मोशन। क्यों? क्योंकि ये आपके सीबीटी 2 के पार्ट ए का है भाग, और जो भी चीज आपके सीबीटी 2 के पार्ट ए में आ रही है, मैं गारंटेड आप लोगों से कह रहा हूं वो बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो आपकी मेरिट का एक पार्ट है। तो प्लीज आप लोग इस चीज को जरूर से जरूर कवर करेंगे। तो दो चीजें हो गई हमारे पास टारगेट, एक तो मोशन चैप्टर जो हमने किया उसके प्रीवियस ईयर लगाएंगे और उसका टेस्ट लगाएंगे एग्जाम्पलर का, एग्जाम्पलर की वीडियो भी मैं आप लोगों को दूंगा, एग्जाम्पलर करेंगे। और इसके अलावा force and laws of motion की सिर्फ थ्योरी करेंगे, इसके एग्जाम्पलर और पीवाईक्यू नेक्स्ट टारगेट में करेंगे। तो प्लीज इतना जरूर से जरूर करें। नेक्स्ट है डाइजेस्टिव सिस्टम, पाचन तंत्र हम करेंगे, ठीक है, ये बायो का हमारा पार्ट है। और इसके अलावा सीजीएस यूनिट्स। अच्छा, कुछ बच्चे ये कह रहे थे कि भैया आजकल इतने छोटे क्वेश्चंस नहीं आते हैं जिस तरीके के आपने विटामिन में क्वेश्चंस कराए। मैं आप लोगों को बताऊं, क्वेश्चन कितना भी बड़ा है आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, और जो आपको वीडियोस दी जा रही हैं वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए दी जा रही हैं बायो में। और बायो की इतनी ज़्यादा टेंशन मत लो, जितने क्वेश्चंस आते हैं बायो से बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं आते हैं, आसानी क्वेश्चंस आते हैं। जो रिप्रोडक्शन सिस्टम वगैरह से क्वेश्चंस आते हैं डिफिकल्ट, वो उसी तरीके से करवाए जाएंगे, एनसीईआरटी से ही करवाए जाएंगे, इसलिए आप उसकी टेंशन बिल्कुल भी ना लें।
नेक्स्ट है आप लोगों का सीजीएस यूनिट्स। तो अभी तक आप लोगों ने पढ़ी थी एसआई यूनिट्स, अब हम पढ़ेंगे सीजीएस यूनिट्स, ठीक है। इसमें आप लोगों को पता होगा सेंटीमीटर, ग्राम, सेकंड, बस कुछ नहीं है। जो चीज मीटर में ले रहे थे एमकेएस पद्धति में और केजी में ले रहे थे, यहाँ वो सेंटीमीटर और ग्राम में ले लोगे, सेकंड तो सेकंड है ही। बस सीजीएस पद्धति है। इसमें कई सारे क्वेश्चंस पूछ लेता है कि एक जूल में कितने अर्ग होते हैं, एक न्यूटन में कितने डाइन होते हैं, इस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, तो वो आप लोग यहाँ से बना सकते हैं। बहुत ही आसान है ये, कोई भी बड़ी बात इसमें नहीं है। लेकिन एनसीईआरटी हमें बहुत ही बेहतरीन तरीके से कवर करनी है, इस चीज़ को आप ध्यान रखिए, यहीं से क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ये सारा का सारा syllabus as it is group D में आता है, एज it is JE में आता है। बस इस चीज़ को अगर छोड़ दिया जाए, ये जो बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग वाला पार्ट है, इस चीज़ को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी सारी की सारी चीज़ें सेम है। सो प्लीज़ आप लोग कंफ्यूज ना हो। ये वाला जो पार्ट रहता है, सिर्फ ये वाला पार्ट इनके लिए है ALP technician के, बाकी आपका पूरा का पूरा सेम है, ठीक है। तो नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं तो force and laws of motion हो चुका है। मैथ्स में जो हमने नंबर सिस्टम चैप्टर किया, आप कुछ करो या ना करो, आर एस अग्रवाल के एग्जाम्पल्स जरूर से जरूर देख लेना और टेस्ट जरूर लगा लेना, क्योंकि आपने अगर ये दो काम भी कर लिए और उसका एनालिसिस कर लिया तो आप ये समझ के चलिए कि आपको वो चैप्टर पूरी तरीके से अचीव हो चुका है। मतलब पूरे चैप्टर में से कहीं से भी क्वेश्चन आएगा आप लोग पेल देंगे, बहुत आसान है वो, ठीक है गाइज। तो ये नंबर सिस्टम का पीवाईक्यू आप लोग लगाएंगे, साथ में HCF and LCM chapter की थ्योरी हम लोग कंप्लीट करेंगे। अभी तक नंबर सिस्टम का हमने क्या किया था, नंबर सिस्टम हमने सिर्फ कुछ चीजें कवर की थी, अब हम उसके आगे की चीजें कवर करेंगे। नंबर सिस्टम का पहले हमने बेस बनाया है, अभी नंबर सिस्टम की और आगे की चीजें बची हैं क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है। अगर हमें टाइम मिला, जो मिलेगा ही मिलेगा, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि हम रोज दो लेक्चर्स देखेंगे नंबर सिस्टम के, जो आगे चार पांच लेक्चर्स और बचे हैं तो नंबर सिस्टम हमारा वहां कंप्लीट हो जाएगा। फिर अगले दो लेक्चर्स के अंदर आपका HCF LCM का बेसिक कवर हो जाएगा। इसका जो और पार्ट बचेगा वो नेक्स्ट टारगेट में हम लोग डालेंगे। तो इस चीज को प्लीज जरूर से जरूर कर लीजिएगा। और कहाँ मिलेगा ये सारा का सारा कंटेंट आप लोगों को नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया जा रहा है, उसके अंदर ये सारा कंटेंट आप लोगों को मिलेगा। रीजनिंग में बात करूं तो नंबर सीरीज के आप लोग प्रीवियस ईयर लगाएं, जो नंबर सीरीज और मिसिंग नंबर आप लोगों ने किया है, इन दोनों के हम लोग क्या करेंगे, नंबर सीरीज और मिसिंग नंबर के क्या लगाएंगे, पीवाईक्यू लगाएंगे, ठीक है। इसके अलावा पीवाईक्यू कहां से मिलेंगे, तो आपके पास यूथ की बुक होगी, आपके पास पिनेकल की बुक होगी, आपके पास जो बुक होगी किरण की बुक होगी, आप उसमें से उठाइए और इन दो चैप्टर्स के नंबर सीरीज और प्रीवी नंबर सीरीज और मिसिंग नंबर देखिए कि आपके यहाँ कैसे क्वेश्चंस आए हुए हैं। और अगर आपको ना मिले तो सीधा जाइए VIP Guruji official application पे, वहां पे टेस्ट सीरीज बनी हुई होगी इसकी, उसके अंदर आपको प्रीवियस ईयर भी दिखेंगे, बेस्ट से बेस्ट क्वेश्चन देखेंगे, सिर्फ वही क्वेश्चन दिखेंगे जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं, एक भी क्वेश्चन फालतू नहीं दिखेगा उसके अंदर, जो आपके एग्जाम के हैं सिर्फ वही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है कोडिंग डिकोडिंग का बेसिक हम लोगों ने कंप्लीट किया था, अब हम कोडिंग डिकोडिंग कंप्लीट चैप्टर इस हफ्ते कंप्लीट करेंगे, इस चीज को ध्यान रखिएगा, पूरा का पूरा चैप्टर इस हफ्ते हमें अचीव कर लेना है। नेक्स्ट मैं बात करूं तो basic science and engineering drawing में लास्ट टाइम हमने दो चीजें कवर की थी, देखो यूनिट्स एंड मेजरमेंट भी हमारे अंडर में है पूरा का पूरा, लेकिन अभी आप घबराइए मत, अभी आपका यूनिट्स एंड मेजरमेंट हुआ नहीं है। पहले सीजीएस यूनिट कर लें, फिर उसके बाद बहुत बेहतरीन तरीके से बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए एक अलग से दिन देंगे कि यूनिट्स एंड मेजरमेंट आज आपका है। पहले तो मैं बेस बना रहा हूं सिर्फ एनसीईआरटी के साथ, फिर मैं उसे कराऊंगा, क्योंकि स्पीड एंड वेलोसिटी भी हमारे पास एक चैप्टर है, लेकिन वो तब कराएंगे जब यहाँ पे मोशन और ये force and laws of motion दोनों चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे, तब हम उधर पहुंचेंगे, तब आपको पता चलेगा कि हाँ भैया, क्योंकि यहाँ वर्क एंड एनर्जी आ जाएगा। तो वर्क एंड एनर्जी भी हमारे पास बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग में, लेकिन वहाँ पे हाई लेवल का पढ़ना होता है, इसलिए पहले हमें एनसीईआरटी कंप्लीट करनी है, फिर उसके बाद उसको करेंगे। तो अभी हमारा जो बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग है, इसके अंदर ड्रॉइंग इंस्ट्रूमेंट हमें कवर करने हैं। पहला पार्ट हम लोगों ने कवर किया था सिर्फ, अब हम इसका दूसरा पार्ट और प्रीवियस ईयर वाला पार्ट कंप्लीट करेंगे। यहां से क्वेश्चंस देखने को मिलते ही हैं, और मैं आप लोगों को बता दूं यहां सबसे ज्यादा क्वेश्चंस मिलते हैं ड्राइंग सीट और ड्राइंग पेंसिल से जब सबसे ज्यादा क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, और सेट स्क्वायर, टी स्क्वायर की लंबाई, जिस तरीके के क्वेश्चंस मिलते हैं, बस आपको कहीं नहीं जाना है, सीधा अपनी VIP Guruji official application खोलनी है। ये देखिए टेस्ट कहाँ है, एक बार फिर से बता रहा हूं, आप लोग जरूर से जरूर जाएं और उस टेस्ट को लगाएं, आप लोगों को बेहतरीन फायदा होगा सारी की सारी चीज़ों का। ठीक है, यहाँ पे आ जाते हैं, ये VIP Guruji official application है, यही आपका कोर्स है, इस पर आप क्लिक कर लें। ठीक है, और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे व्यू कोर्स पे क्लिक करें, आपके में व्यू डेमो दिखेगा, सीधा आ जाएं यहाँ तीसरे नंबर पे लाइव के बराबर में टेस्ट पे, ये सारे के सारे टेस्ट हैं। यहाँ पे आपका देखो टारगेट डे टेस्ट मिला, इस टेस्ट को आप लगाइए। सबसे पहले टारगेट डे टेस्ट है, इसका सॉल्यूशन देखिए बहुत ही बेहतरीन है। अभी आप देखेंगे, आप फ्री है, फ्री में लगा सकते हैं। ऐसे ही रीजनिंग के टेस्ट हैं, basic science and engineering drawing, इसमें आइए और ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट का इजी लेवल टेस्ट लगाइए, बहुत ही बेहतरीन है। इसके अलावा लाइन का टेस्ट है, प्रोजेक्शन टेस्ट है, यूनिट्स मेजरमेंट है, स्पीड वेलोसिटी है, सारे के सारे टेस्ट हैं। तो प्लीज़ आप ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट का इजी लेवल टेस्ट लगाइए, फिर इसका medium level high level test डालेंगे। पहले आप ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट का इजी लेवल टेस्ट लगाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट कर दिया गया है, आप लोग जरूर से जरूर लगाएं और मेरे साथ एक्सपीरियंस शेयर करें, क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन लेवल के टेस्ट आपके सामने बनाए गए हैं। मैं एक बार दिखा भी देता हूँ आप लोगों को, अगर आपको थोड़ा सा पता लगे तो डायरेक्ट सबमिट करते हैं और आप लोगों को दिखाता हूं कि किस तरीके के सॉल्यूशंस इसके अंदर डाले गए हैं और कितने बेहतरीन ये टेस्ट बने हुए हैं। तो प्लीज़ आप देखिए, और यहाँ पे रिपोर्ट कलेक्ट हो रही है अभी। आ, यहाँ पे मेरे तो सारे अनअटेम्प्ट ही हैं। ये देखिए, ये आप लोगों के क्वेश्चंस हैं और इनके सॉल्यूशंस देख सकते हैं आप यहाँ किस तरीके के सॉल्यूशंस दिए गए हैं। सारी की सारी चीज़ें बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में भी देखो ड्राइंग सीट के बारे में यहाँ समझाया गया पूरा का पूरा। तो एक मिनट एक मिनट यहाँ पे दिखेगा। और इसके अलावा यहाँ अगर हम देखें तो ये देखिए सेट स्क्वायर है, इसके बारे में पूरा का पूरा कितने एंगल बन सकते हैं, क्या हो सकता है, ये देखिए सब पूरी चीज़ें बेहतरीन तरीके से समझाई गई हैं। नेक्स्ट देख लीजिए ड्राइंग बोर्ड है, यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा किस तरीके से समझाया गया है, सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को इन डेप्थ देखने को मिलेंगी, चाहे वो पेंसिल्स हो चाहे कुछ हो। आप देखिए यहाँ ये उनके सॉल्यूशंस हैं ड्राइंग सीट के, ये सारी चीज़ें।
आप जाइए और टेस्ट लगाइए, आपको पता चलेगा कि कितना बेहतरीन चीज़ें उसे ये समझाया गया। ये देखिए आप पेंसिल्स कितने अच्छे तरीके से यहाँ सारी चीज़ें समझाई गई हैं, कितने टाइप्स की पेंसिल है, क्या है। हिंदी इंग्लिश दोनों में आप लोगों को सॉल्यूशंस मिलेंगे और आप इन चीज़ों का फुल एंजॉय कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, जो स्टार्टिंग की चीज़ें हैं तो स्टार्टिंग के तीन से तीन दिन का कंटेंट पूरी तरीके से फ्री मिलेगा और इन चीज़ों का आप फ़ायदा उठाइए और इन क्वेश्चंस को लगाइए। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोग बैच में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप लोगों का welcome है। और इस समय जो बैच की फ़ी है वो कर दी गई है पाँच सौ पचास रुपये, और अगर कोई ओल्ड स्टूडेंट है तो उसके लिए चार सौ पचास रुपये। ये पाँच सौ निन्यानवे की जगह पाँच सौ पचास रुपये कर दी गई है। बस VIP Guruji official application पे जाना है, नीचे लिंक है और डाउनलोड करना है और कोर्स को ज्वाइन करना है तो कर सकते हो। बेहतरीन गाइडेंस के साथ आप लोगों को सारा सिलेबस कंप्लीट कराया जा रहा है बहुत ही बेहतरीन तरीके से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिएगा, टेक केयर।